दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं syngenta कंपनी का जो एक फंगीसाइड आता है, जिसका ब्रांड नेम है amistartop. इसके बारे में हम बात करेंगे। जो हम लोग कहते हैं भारत का नंबर वन फंगीसाइड है, तो यह भारत का नंबर वन फंगीसाइड कैसे है, साथ ही यह भी जानेंगे इसे कौन-कौन सी फसलों पर स्प्रे किया जा सकता है, इसको स्प्रे करने से कौन-कौन सी रोगों को कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों, इसको कब और कैसे कितनी मात्रा में स्प्रे करना चाहिए, इसका बढ़िया रिजल्ट देखने को मिले। इसके साथ और कौन सी दवा को स्प्रे कर सकते हैं, कौन सी दवा को स्प्रे नहीं कर सकते हैं, इन सब की संपूर्ण जानकारी डिटेल में जानने वाले हैं। इसके लिए आप पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय वर्मा, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल krishi pradhan bharat। दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास ही बेल आइकन घंटी को भी ऑन कर दें, जिससे आने वाली हमारी नई वीडियो का अपडेट आपको फटाफट मिलती रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि यह कैसे काम करता है। तो किसान भाइयों, सबसे पहले तो यह किसी रोग के कांटेक्ट में आकर के काम करता है। कांटेक्ट का मतलब क्या है किसान भाइयों, कि अगर हमारे फसल में कोई फंगस लग रहा है तो अगर हम इसका स्प्रे अपने फसल पर लगाते हैं तो वह उस रोग के, उस फंगस के कांटेक्ट में आकर के उसको मार देगा और हमारी फसल को इस रोग से पूरा कंट्रोल कर देगा। दूसरा जो तरीका इसका होता है काम करने का, या सिस्टेमिक ढंग से काम करता है। सिस्टेमिक का मतलब क्या होता है किसान भाइयों, कि जब हम इसका स्प्रे करते हैं तो यह फसल के अंदर चला जाता है और अगर अंदर कोई प्रक्रिया हो रही है जिससे फंगस लगने का डर होता है पौधे में, तो यह इसे वहीं पर ही कंट्रोल कर देता है और फसल में किसी प्रकार का फंगस नहीं लगने देता है। जो तीसरे तरीके से काम करता है, ट्रांसलेमिनार तरीका होता है। इसमें क्या होता है किसान भाइयों कि जब हम कभी किसी दवा का स्प्रे करते हैं तो पत्ती के नीचे हम स्प्रे नहीं करते हैं और पत्ती के नीचे स्प्रे करना संभव भी नहीं होता है। तो ये दवा ऐसी होती है किसान भाइयों कि अगर हम ऊपर से स्प्रे पत्ती के लगाते हैं तो यह रिसा करके पत्ती के नीचे भी चला जाता है और अगर पत्ती के नीचे कोई फंगस लग रहा है तो वह उसे भी वहाँ पर मार देता है और हमारी फसल को उससे बचाता है। किसान भाइयों, इसका और जो तरीका काम करने का होता है, क्या होता है कि अगर हम पूर्व, अगर फसल में पूर्व ही इसका स्प्रे लगा देते हैं तो हमारी फसल में किसी प्रकार का फंगस नहीं लगने देगा। और अगर हमारी फसल में कोई फंगस लगा है, अगर उसका अटैक है, अगर हम उस समय भी अगर इसको स्प्रे करते हैं तो यह उस फंगस को मारने का काम करता है और हमारी फसल को बचाता है। तो किसान भाइयों, ये हर तरीके से हमारी फसल में फंगस को मारने का काम करता है और 100 परसेंट अपना रिजल्ट दिखाता है। इसीलिए दोस्तों, इसे दुनिया का या भारत का नंबर वन फंगीसाइड कहा जाता है। यही कारण है। किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं कि यह कौन-कौन से फंगस को कंट्रोल करता है। तो यह पौधे में लगने वाले हर प्रकार के early blight, late blight, इन सभी को कंट्रोल करता है। या किसी भी प्रकार का पौधे में सड़न गलन रोग है, ये इसको भी कंट्रोल कर देता है। जैसा कि कभी-कभी देखने को मिलता है कि पौधे के तने में धब्बे पड़ गए हैं, पत्तियां में धब्बे पड़ गए हैं, या जो फल लगा हुआ है उसमें धब्बे पड़ गए हैं, तो इन सभी प्रकार के धब्बों को यह दवा बड़ी ही आसानी से कंट्रोल कर देता है। किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं कि हम इसे किस प्रकार की फसलों में इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो किसान भाई, आप इसे टमाटर में, खीरा में, धान में, मिर्च में भी स्प्रे लगा सकते हैं, या जैसे फल बागवानी में हो गया, अंगूर हो गया, आम हो गया, पपीता हो गया, इन सब में भी आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, आलू में कर सकते हैं। तो दोस्तों, इन सब पे इसका स्प्रे करने से बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। यह सौ परसेंट अपना रिजल्ट देता है। अब बात कर लेते हैं कि इसकी क्या डोज होनी चाहिए स्प्रे करते समय। तो किसान भाइयों, जो पंद्रह लीटर की टंकी आती है, आप इसमें बीस एम एल ले करके और बढ़िया से मिला करके दोनों के आपस में इस तरीके से मिलाइए कि आपस में घुल मिल जाए, तब आप इसका स्प्रे लगा सकते हैं। अगर इसके कीमत की बात करें किसान भाइयों, तो आपको ये मार्केट में सौ एम एल की डिब्बी साढ़े चार सौ रुपये लेकर के पाँच सौ रुपये तक उपलब्ध हो जाएगी। किसान भाइयों, लोकेशन के हिसाब से रेट थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपके यहाँ इसका रेट क्या है। किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं कि हमें जो इसमें कुछ सावधानियाँ रखनी चाहिए। तो आप जब भी इसका स्प्रे खेत में अपने लगाएं तो सुबह दस बजे से पहले और शाम को चार बजे के बाद लगाएं, क्योंकि तभी हमें इसका बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों की इसका स्प्रे लगाते समय क्या-क्या मिला सकते हैं, क्या कोई खाद मिला सकते हैं या कोई nutrition, primary nutrition, secondary nutrition, इन सबको मिला सकते हैं या नहीं, या कोई इंसेक्टिसाइड मिला सकते हैं। किसान भाइयों, आप इसके साथ में इंसेक्टिसाइड को मिला सकते हैं, लेकिन कभी भी आप किसी फंगीसाइड या इंसेक्टिसाइड के साथ में एन पी के को ना मिलाएं, इसके साथ में कभी स्प्रे ना दें। किसान भाइयों, अगर आप कोई खाद मिलाते हैं या कोई न्यूट्रिशन इसके साथ में मिला करके देते हैं तो क्या है किसान भाइयों कि आपको इसका बढ़िया रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो किसान भाइयों, ये आज की हमारी जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताइए। यदि आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमें कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।
इस वीडियो को अपने और किसान भाइयों के साथ शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।